हेलो डियर फ्रेंड, आज हम पढ़ेंगे thermal engineering second year third semester का ये दूसरा लेक्चर्स है। इससे सबसे पहले फर्स्ट चैप्टर का वीडियो प्रोवाइड कर दिया गया है, इस डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, सबसे पहले उसको देखिए, ठीक है, नोट्स बनाइए। आइए हम पढ़ते हैं ऊर्जा का, ऊर्जा का वर्गीकरण। उस वीडियो में हमने इससे पहले पढ़ा रखा है ऊष्मा गति का प्रथम नियम, ऊष्मा गति का द्वितीय नियम, ऊष्मा गति का शून्यता नियम हमने पढ़ा रखा है। वर्गीकरण, ओपन थर्मोडायनेमिक्स, क्लोज थर्मोडायनेमिक्स हमने पढ़ा रखा है। आइए हम नेक्स्ट पढ़ते हैं ऊर्जा का वर्गीकरण। ठीक है, ऊर्जा का वर्गीकरण कैसे किया जाता है। ऊर्जा का वर्गीकरण दो प्रकार से किया गया है। ऊर्जा का वर्गीकरण दो प्रकार से किया गया है, संचरित ऊर्जा, संक्रमण ऊर्जा। ठीक है, संचरित ऊर्जा को, संचरित ऊर्जा को, संचरित ऊर्जा को, संचरित ऊर्जा का वर्गीकरण तीन प्रकार से किया गया है। देखिए जो है ये, इसका वर्गीकरण तीन प्रकार से किया गया है। पहला आता है स्थित ऊर्जा, गतिज ऊर्जा, आंतरिक ऊर्जा। ठीक है, आइए इसका डेफिनेशन पढ़ते हैं। भंडारित या संचारित ऊर्जा, इसे संचारित ऊर्जा को हम भंडारित भी कहते हैं। आइए हम पढ़ते हैं। कह रहा है भंडारित, भंडारित या संचारित ऊर्जा निकाय की वह ऊर्जा जो निकाय की परिसीमाओं के अंदर होती है तो हम इसे भंडारित या संचारित ऊर्जा कहते हैं। भंडारित या संचारित ऊर्जा निकाय की वह ऊर्जा जो निकाय की परिसीमा के अंदर होती है तो हम इसे भंडारित या संचारित ऊर्जा कहते हैं। भंडारित या संचारित ऊर्जा कहते हैं। ठीक है, कहते हैं। अब आता है भंडारित या संचारित ऊर्जा के मुख्य तीन प्रकार में बांटा गया है। आइए देखते हैं कौन-कौन। पहला है स्थित ऊर्जा, स्थित ऊर्जा, दूसरा है गतिज ऊर्जा, किनेटिक इंजीनियर इंटरनल पॉइंट, तीसरा आता है आंतरिक ऊर्जा। ठीक है, आप इसे कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए, नोटिस नोट्स बना लीजिएगा, वीडियो को क्रॉप कर कर हम आगे बढ़ते हैं। आइए आगे देखते हैं।
स्थित ऊर्जा, पहला हमने क्या पढ़ा था? स्थित ऊर्जा, गतिज ऊर्जा, आंतरिक ऊर्जा। तो उसमें से पहला है, उसमें से पहला है स्थित ऊर्जा। निकाय की स्थिति के कारण उत्पन्न ऊर्जा को स्थित ऊर्जा कहते हैं। मतलब निकाय की स्थिति के कारण, स्थित के कारण जो निकाय स्थित होता है उसके कारण उत्पन्न ऊर्जा, जैसे कोई एक बॉडी है, ठीक है, और वो अस्थिर है, मतलब वो एक स्थान पर है, तो उससे निकली हुई ऊर्जा, उत्पन्न ऊर्जा को स्थित ऊर्जा कहते हैं, ठीक है। अब आता है कि स्थित ऊर्जा एम जी एच ले दर्शाते हैं, शॉर्टकट में एम जी एच होता है। स्थित ऊर्जा को डब्ल्यू एच भी बोल सकते हैं। अब इसमें जो होता है सूत्र के हिसाब से, जैसे स्थित ऊर्जा का सूत्र तो होता है जो M M M G H, दूसरा होता है डब्ल्यू एच। तो जी को गुरुत्वाकर्षण बल बोलते हैं, एच को तल, तल से निकाय की ऊर्जा, डब्ल्यू को निकाय भार, एम को निकाय का द्रव्यमान, मात्रक होता है। स्थित ऊर्जा का मात्रक होता है एन, एन प्रति एम। आइए नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड। अब आता है दूसरा, वो तीन प्रकार के था, स्थित ऊर्जा, गतिज ऊर्जा। ये दूसरा है गतिज ऊर्जा। दूसरा पॉइंट है गतिज ऊर्जा। गतिज ऊर्जा किसी निकाय की वह ऊर्जा जो स्थित अवस्था से गतिमान अवस्था में ले आए वो गतिज अवस्था कहलाता है, गतिज अवस्था कहलाता है। इसका फॉर्मूला होता है के ई बराबर one by two M C के पावर टू होता है, जिसका एम को निकाय का द्रव्यमान कहते हैं, सी को निकाय का वेग कहते हैं। गतिज ऊर्जा का मात्रक होता है एन प्रति एम होता है। अब आता है आंतरिक ऊर्जा। आंतरिक ऊर्जा, आंतरिक ऊर्जा वह ऊर्जा है निकाय की आणविक संरचना एवं अणुओं की गति के फलस्वरूप निकाय में निहित ऊर्जा को आंतरिक ऊर्जा कहते हैं। कहने का इसका मतलब यह है कि निकाय की आणविक संरचना, जो आणविक संरचना है एवं अणुओं की, अणुओं की गति के फलस्वरूप निकाय में निहित ऊर्जा को आंतरिक ऊर्जा कहते हैं। जो अणु होते हैं जो गति करते हैं आणविक संरचनाओं से, उसमें निहित ऊर्जा जो होती है उसे हम आंतरिक ऊर्जा कहते हैं, जो मतलब बाहर से ऊर्जा लगी हो, ठीक है। इसे यू द्वारा निरूपित करते हैं और यह निकाय का गुण होता है, यह दृश्य होता है तथा इसे सिर्फ महसूस किया जा सकता है। इसे कहने का मतलब है जैसे इसे यू द्वारा प्रदर्शित करते हैं और यह एक निकाय का गुण होता है, यह दृश्य होता है, ये दिखता नहीं है, इसे सिर्फ हम बस महसूस महसूस कर सकते हैं, ठीक है। ये इसमें ये बता रहा है कि जो ऊर्जा होती है उसे हम महसूस कर सकते हैं, वो दिखती नहीं है। जैसे हम ही exam में लिया जाए, जो ऊर्जा हम लोग कार्य करते हैं तो उसे हम किसी वस्तु को उठाकर महसूस करते हैं, ठीक है। ऊर्जा तो दिखता नहीं है, ऊर्जा मेरा कहाँ पर है, इसीलिए इसे ये बोल रहा है कि ऊर्जा को महसूस किया जा सकता है। आइए अब आते हैं नेक्स्ट करता है आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन। ये देखिए एडपोटेंट जो स्टार लगे हैं वो भी वी आई है, उसको एडपोटेंट है याद करना, ठीक है। कह रहा है आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन उसके तापमान पर परिवर्तन पर निर्भर करता है और आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन निम्न समीकरण द्वारा ज्ञात किया जाता है, ठीक है। ये कह रहा है इसमें ज्ञात किया जाता है। ये नेक्स्ट देखते हैं, इसका फार्मूला है जो समीकरण में निहित किया जाता है। इसने बोला समीकरण, तो समीकरण है इसका D U M C V T. D U को आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन करता है, एम को निकाय के अंदर अंदर द्रव्यमान, सी बी यू को विशिष्ट ऊर्जा बोलते हैं। इसका टोटल समीकरण होता है डी यू बराबर एम सी वी टी, ठीक है, ये होता है। आइए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट टॉपिक है संक्रमण ऊर्जा, ठीक है। संक्रमण ऊर्जा, जो ऊर्जा का वर्गीकरण, ऊर्जा का वर्गीकरण दो हुआ था, स्थित ऊर्जा और संक्रमण ऊर्जा। स्थित ऊर्जा का तीन था, स्थित ऊर्जा, गतिज ऊर्जा, आंतरिक ऊर्जा, ठीक है। इसमें से ये वाला है संक्रमण ऊर्जा। संक्रमण ऊर्जा देखेंगे, आइए। संक्रमण ऊर्जा बोलता है कि वह वह ऊर्जा जो निकाय की परिसीमाओं के आर पार जा सकती है वह संक्रमण ऊर्जा कहती है। कहने का इसका मतलब यह है, वह ऊर्जा जो निकाय की परिसीमा, जो ये निकाय हो गया, ये निकाय हो गया, ये निकाय हो गया, इस परिसीमा के आर पार जा सकता है वह संक्रमण ऊर्जा कहते हैं। जैसे ऊष्मा, कार्य, विद्युत, विद्युत जैसे कि लाइन मतलब बिजली इस रूम से इस यहाँ से निकलकर यहाँ तक आ सकता है। ऊष्मा जो होता है जो यहाँ से भाप बन के यहाँ तक आ सकता है, इसलिए ये कह रहा है कि यह परिसीमा के आर पार जा सकता है, संक्रमण ऊर्जा इसे कहते हैं। अब आता है संतुलन या साम्यावस्था प्रक्रम। ये देखिए ट्रिपल स्टार लगा, ये दम आता है पाँच नंबर में बीटीयू बोर्ड में। ये कह, ये थर्मोडायनेमिक्स सिस्टम है। थर्मोडायनेमिक्स सिस्टम आइए पढ़ते हैं। थर्मोडायनेमिक्स सिस्टम होता क्या है।
Thermodynamics system thermodynamics system ऐसा सिस्टम होता है जिसमें हमारे द्वारा निश्चित या निर्धारित या चिन्हित किया जाता है, जहां कुछ थर्मोडायनेमिक्स सिस्टम प्रोसेस हो रही हो हो रही हो या थर्मोडायनेमिक्स प्रोसेस का अध्ययन करता हो, उसे हम थर्मोडायनेमिक्स सिस्टम कहते हैं। इसका कहने का मतलब है थर्मोडायनेमिक्स सिस्टम ऐसा सिस्टम होता है जिसमें हम हमारे द्वारा निश्चित या निर्धारित चिन्हित किया जाता है, जहां कुछ थर्मोडायनेमिक्स सिस्टम प्रोसेस हो रही हो, हो या थर्मोडायनेमिक्स प्रोसेस का अध्ययन करना हो, उसे हम थर्मोडायनेमिक्स कहते हैं। पहले तो ये समझना है कि जो हम निर्धारित करेंगे, जो निर्धारित करेंगे, जो चिन्हित करेंगे, उसी को हम थर्मोडायनेमिक्स सिस्टम कहते हैं, ठीक है। इसमें ये कह रहा है। नेक्स्ट देखते हैं बाउंड्री। बाउंड्री पढ़ते हैं। बाउंड्री है क्या? बाउंड्री वह सीमा रेखा है जो सिस्टम और सराउंडिंग को अलग करती है, उसे हम बाउंड्री कहते हैं। बाउंड्री नाम से ही आपको समझ में आ रहा है बाउंड्री। बाउंड्री वह रेखा है, जैसे आप exam में ले सकते हैं, आपके कॉलेज में बाउंड्री लगा होगा, ठीक है, इस साइड के उस साइड बाउंड्री लगी होगी आपको। जैसे ये कॉलेज है, ये बाउंड्री है, ठीक है, ये बाउंड्री है, इसी को कह रहा है ये कि कि बाउंड्री सीमा रेखा जो सिस्टम और सराउंडिंग को अलग करती है, जो किसी वो सिस्टम, ये सिस्टम हो गया, ये सराउंडिंग, ये दोनों को अलग करती है, उसे हम बाउंडिंग कहते हैं, ठीक है। दो सीमाओं के रेखाओं को अलग करता है उसे बाउंडिंग कहते हैं। आइए सराउंडिंग पढ़ते हैं। सराउंडिंग क्या होता है? सराउंडिंग उस क्षेत्र को कहते हैं जो सिस्टम की बाउंडिंग के बाहर का क्षेत्र होता है, उसे हम सराउंडिंग कहते हैं। सर देखिए, ये इसके कहने का मतलब ये है, सराउंडिंग उस क्षेत्र को कहते हैं, मानिए कि ये क्षेत्र है जो सिस्टम की बाउंड्री के बाहर, ये सिस्टम है, इसके बाउंड्री के बाहर का क्षेत्र होता है, उसे हम सराउंडिंग कहते हैं। देखिए ये तो, यह तो एक बाउंडिंग हो, ये ये सिस्टम हो गया, ठीक है, क्षेत्र हो गया सराउंडिंग का। जो इससे बाहर का होता है पर्सन, उसे हम सराउंडिंग कहते हैं, ठीक है। इसमें ये कह रहा है। अब आता है property of the thermodynamics system. इसे प्रॉपर्टी हिंदी में बोलते हैं और इसे थर्मोडायनेमिक्स सिस्टम।
Properties of the thermodynamic system पढ़ते हैं। जिन गुण से किसी थर्मोडायनेमिक सिस्टम को पूरी तरह परिभाषित किया जा सके उसको उस सिस्टम की प्रॉपर्टी कहते हैं। इसके कहने का मतलब है जिन अणुओं से किसी थर्मोडायनेमिक सिस्टम को पूरी तरह परिभाषित किया जा सके उसको उसकी उस सिस्टम को प्रॉपर्टी कहते हैं। जैसे दाब, ताप, आयतन, घनत्व, ऊर्जा ईटीसी होता है। ठीक है, ये होता है फ्रेंड। आइए हम देखिए, हेलो डियर फ्रेंड, इतना तक तो हमने पढ़ लिया। अब नेक्स्ट, नेक्स्ट टॉपिक में हम लोग ये पढ़ेंगे। नेक्स्ट टॉपिक में आने वाली वीडियो जो थर्ड टॉपिक आएगी वो प्रॉपर्टीज ऑफ द थर्मोडायनेमिक्स पढ़ेंगे, इसका टाइप्स पढ़ेंगे, ये कितने प्रकार के होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में ये पढ़ेंगे कि ये कितने प्रकार का होता है। लाइक करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए फ्रेंड। मेरा इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा आप हो सके तो शेयर करिए फ्रेंड के पास, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन ऑन करिए कि जो भी वीडियो, जो भी वीडियो मिले सबसे पहले आपको मिले, इसलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन ऑन करिए। ठीक है फ्रेंड, जय हिंद।